नमस्कार, Bihar Tak देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूं आशीष अभिनव। क्या इस बार दिल्ली का रास्ता बिहार से होकर गुजरेगा? क्या जो बिहार जीतेगा उसकी बनेगी सरकार? ये सवाल इसलिए कि बिहार ने हमेशा से आंदोलनों का नेतृत्व किया है। इस बार भी विपक्ष को एकजुटता का आधार बिहार से ही दिख रहा है। जब पटना में आपको मालूम है कि 22 से ज्यादा पार्टियों को नीतीश कुमार एक छतरी के नीचे लाते हैं, 15 दलों की बैठक होती है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को अब यह उम्मीद है कि वो 2015 के विधानसभा चुनाव में महागठबंधन के साथ वाला नतीजा लोकसभा चुनाव 2024 में दोहरा सकते हैं। आंकड़ों से समझिए, rjd, जनता दल यूनाइटेड, लेफ्ट की तीनों पार्टियां, कांग्रेस पार्टी के एक साथ चुनाव लड़ने से जातीय समीकरण में nda काफी आगे है। वोट प्रतिशत में आगे रहते हुए भी बिहार में यह फैसला नहीं लिया जा सकता कि चुनाव में modi की साख कमजोर हुई है कि नहीं। ये तो आंकड़े बताएंगे और चुनाव परिणाम बताएंगे। विपक्षी गठबंधन का कौन सा दल कहां से चुनाव लड़ेगा, अपने आप में यह भी एक बड़ा सवाल है। बिहार में हुए जातिगत सर्वे के बाद nitish kumar को लग रहा है कि इसका फायदा इंडिया गठबंधन को मिलेगा। राजनीतिक पंडित भी कभी-कभी ऐसा मानते हैं। वहीं कागजों पर जातियों के समीकरण इंडिया के पक्ष में है, लेकिन राजनीतिक जानकारों की माने तो ओबीसी वोट बैंक पर nitish और lalu प्रसाद लोकसभा चुनाव में कब्जे की बात करें तो ये बेमानी होगी कि इसके पीछे बड़ी वजह जो है अभी तक ये समझा जा रहा है कि कई सारे फैक्टर इसमें काम करते हैं। ग्राफिक्स के जरिए समझते हैं। modi के नेतृत्व में अभी तक कोई सवाल नहीं उठा है, चाहे बिहार या देश की बात कर ले। ओबीसी चेहरे के तौर पर भारतीय जनता पार्टी पीएम modi पर ही हर बार दाव लगाती रही है और इस बार भी पूरी तैयारी है। महिला वोटरों में modi की अच्छी खासी पकड़ है। केंद्र सरकार की योजनाओं का असर भी बड़े वोट बैंक पर दिखता है। इंडिया गठबंधन का कोई चेहरा अब तक सामने नहीं आया है। ऐसे में nda का दावा मजबूत दिख रहा है। बात आगे करते हैं। बिहार में भी छोटे से छोटे जो सहयोगी दल हैं उनके बदौलत बड़ा कुनबा तैयार करने की कोशिश है, चाहे चिराग पासवान हो या उपेंद्र कुशवाहा हो या फिर जीतन राम मांझी, इन सबको bjp का साथ चाहिए और धीरे-धीरे सबको आ, इंडिया से तोड़कर, हालांकि चिराग पासवान तो साथ ही थे, bjp के लिए अपने सहयोगियों के संग सीट बंटवारे के लिए कोई मुश्किल नहीं है। इंडिया गठबंधन में इसको लेकर माथापच्ची लगातार जारी है। अब समझिए, कांग्रेस पार्टी को बिहार में 10 सीटों की आस है। जनता दल यूनाइटेड और rjd भी आ, इसको लेकर के लगातार तैयार है। लेफ्ट दलों के जो दावे हैं, 10 सीटों का दावा, कभी 9 सीटों का दावा, ये समीकरण बिगाड़ सकता है। लोकसभा चुनाव 2024 जैसे जैसे नजदीक आ रहा है, सीटों को लेकर सरगर्मियां जो हैं वो लगातार तेज हो रही हैं। इंडिया गठबंधन में ये आवाज तेज होने लगी है कि कौन कहां से लड़ेगा, अब यह तय हो जाना चाहिए। बार बार nitish kumar कहते हैं, लेकिन nitish kumar और lalu यादव के अगर अभी तक के समीकरणों को देखें तो मौन साध लेने के बाद दावों का दौर शुरू हो गया है। जो पार्टी, आपको मैं बता रहा था कि कांग्रेस पार्टी हो या लेफ्ट पार्टी हो, लगातार अपने दावों पर कई खुलासे करते रहते हैं और सीटों को लेकर उनकी दावेदारी सामने आती रहती है। ग्राफिक्स के जरिए समझिए, कांग्रेस ने दस, दस लोकसभा सीटों पर चुनाव लड़ने की इच्छा जताई है। वहीं जनता दल यूनाइटेड 16 लोकसभा सीटों पर चुनाव लड़ सकती है क्योंकि उनके सिटिंग सांसद भी हैं। rjd चूंकि 19 लोकसभा सीटों पर दूसरे नंबर पर रही 2019 के चुनाव में, इसलिए 20 सीटों पर चुनाव लड़ने का कभी-कभी दावा वहां से भी हो जाता है। cpiml की बात कर लेते हैं, उनका कहना है कि सीट बंटवारा साल 2020 के विधानसभा चुनाव के प्रदर्शन के आधार पर होना चाहिए। 12 विधायक उनके जीते हुए। सीटों की मांग इंडिया गठबंधन में जिस तरह से सहयोगी पार्टियां कर रही हैं और lalu और nitish की लगातार मुलाकात भी हो रही है इन दिनों, लगातार आप देख ही रहे हैं, लेकिन एक खास तरह की चुप्पी भी है। वैसे में कोई रास्ता अगर निकलता अभी फिलहाल नजर नहीं आ रहा है अब, लेकिन चार फॉर्मूले जो बताए जा रहे हैं उससे यह कहा जा रहा है कि seat sharing का जो फॉर्मूला है वो सुलझ सकता है। इसको भी ग्राफिक्स के जरिए समझते हैं। बंटवारे में आखिर ये सीट का पेच कैसे सुलझेगा? jdu और rjd 15-15 सीटों पर चुनाव लड़ सकती है और गठबंधन में शामिल कांग्रेस को 5, माले cpiml को 3 और भाकपा और माकपा को एक-एक लोकसभा सीट मिलने की उम्मीद है। दूसरा फॉर्मूला भी है, बिहार विधानसभा में प्राप्त मत प्रतिशत के आधार पर राष्ट्रीय जनता दल सबसे बड़ी पार्टी और उनका वोट प्रतिशत तेईस दशमलव एक एक प्रतिशत। jdu पिछले विधानसभा चुनाव में हालांकि 43 सीट जीतने में कामयाब रहे थे, पंद्रह दशमलव चार दो प्रतिशत। वाम दलों को तीन दशमलव एक छह प्रतिशत वोट मिले थे, मगर सीट मिली थी 12 cpiml को और उसके बाद दो अन्य अन्य दलों को। इस आधार पर भी सीटों का बंटवारा जो है वो हो सकता है। लेकिन यहां पर एक तीसरा फॉर्मूला भी है कि विधानसभा के सीटों का आधार बनाया जा सकता है। सीटों के बंटवारे के पेच को सुलझाने के लिए 2020 विधानसभा चुनाव में किसके कितने विधायक हैं उस आधार पर लोकसभा की सीट उन्हें दी जा सकती है। इस आधार पर rjd सबसे बड़ी पार्टी है, उन्यासी विधायक हैं। दूसरे नंबर पर jdu 45 विधायक हैं। तीसरे नंबर पर कांग्रेस जिसके 19 विधायक हैं। चौथे नंबर पर माले जिसके 12 विधायक हैं और इसके अलावा भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी और मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी इनके दो-दो विधायक हैं। चौथा फॉर्मूला भी है, पिछले लोकसभा चुनाव में दलों की कैसी स्थिति रही, इस फॉर्मूले में jdu के 16 सिटिंग है जो पहले मैं बता चुका हूं और कांग्रेस का एक सिटिंग सांसद किशनगंज से। राजद का कोई सिटिंग सांसद अभी नहीं है, शून्य पे है और 19 जगहों पे, लेकिन दूसरे नंबर पर उनकी पार्टी पिछले चुनाव में रही थी। अब कांग्रेस और वाम दलों के बारे में यह भी कहा जा रहा है कि उनके भी इस अनुपात को देखा जाएगा कि वो कितने जगहों पर दूसरे नंबर पर रहे।
बिहार में भले ही हम ये कहें कि जो जीतेगा बिहार वही बनाएगा केंद्र में सरकार, लेकिन विपक्ष इन 40 सीटों के चक्रव्यूह में अभी तक उलझा हुआ नजर आ रहा है। सुलझाने के फॉर्मूले तो हैं, लेकिन विवाद की बड़ी वजह भी हैं। कई ऐसी चीजें हैं जिसको लेकर गाय बगाए बयानबाजियां भी होती हैं। ऐसे में नीतीश कुमार और lalu प्रसाद और कांग्रेस इस सीटों के पेच को कब तक और कैसे सुलझा पाते हैं, ये देखना बेहद ही दिलचस्प होगा। सबकी निगाहें इस बात पर टिकी हैं कि अब सिर्फ और सिर्फ ये फैसला आना है कि कौन सी पार्टियां कितनी सीटों पर चुनाव लड़ेगी और कौन कहां से चुनाव लड़ेंगे। बिहार की तमाम खबरों के लिए आप Bihar Tak देखते रहिए। विश्लेषण कैसा लगा आपको कमेंट करके हमें जरूर बताइए।